पंद्रागर्स 1947 भारतिय तिहास के सुनेहरे पन्नों में दर्ज वो दिन है जब हर भारतिय को भारतिय होने का गौर अप्राप्त हुआ इस दिन समूचे देश्ट ने गुलामी की काल कोठरी को तोड़ कर आजादी की आबो हवा में सांस ली थी भारत को मिली ये आजादी कितनी मुश्किल थी इसे सोच कर आज भी दिल काम पोड़ता है कलेजा मू को आ जाता है दिमाग की नसें फटने लगती हैं लेकिन आजादी के उन मतवालों को याद कर सम्मान में सिर जुग जाता है जिनोंने भारत मा को गुलामी की बेडियों से आजाद कराया था जिनोंने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाब हस्ते हस्ते अपने प्राण निचावर कर दिये जिन माताओं ने अपने बेटों को इस लड़ाई में जाने की हिम्मत दी थी जिन सुहागिनोंने देश की अजादी के लिए अपनी मांग के सिंदूर को पोच लिया जिन बहनोंने अपनी जान से जादा प्यारे भाई को भारत मा की रक्षा के लिए भेज दिया था ना जाने कितनी कहानिया इतिहास के पन्नो में दर्जहें जिनकी कुर्बानियों की बदलत आज हम खुली हावा में सांस ले रही हैं और अब जबकि हमें आजादी मिले 66 साल हो चुके हैं आजादी के उन मत्वालों को याद करना जरूरी है जिनुने नारा दिया था सरफरोश्री की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं, देखना है जोर कितना बाजुई कातिल में हैं और स्वतंतरता किस महापरपर पेश है हमारी खास पेशकश स्वतंतरता तारीख 14-15 अगस्त की आधी रात जब सारा देश वर्डशों के खुलामी की आबो हवा में बेचैनी की रात काट रहा था चंद बिटिश हुकूमत के अधिकारी और भारती हुक्मरानों की मौजूदगी में भारत अपने स्वर्णिम भविष्च निर्मान की पठकथा लिख रहा था एक ऐसी पठकथा जिससे भारत को अपना खोया हुआ मान सम्मान दुनिया से वापस लेना था एक ऐसी पठकथा जिससे हमें पुराने गलतियों से सीख लेकर दुनिया का नजरिया भारत के प्रती बदलना था एक ऐसी पठकथा जिसमें उन बलिदानियों की आखरी इच्छा को पूरा करना था जो उन्होंने आजाद भारत के लिए देखे थे लेकिन एक आम इंसान के लिए ये किसी सपने से कम नहीं था अंग्रेजी हुकोमत और भारतिये निताओं के बीच आधी रात को हुए इस आयतिहासिक समझोते की जानकारी देश की आवाम को अगली सुभा मिली थी वर्षों से अंग्रेजों का घुलाम भारत अपने हाथों की हथख़ियां और पैरों में बंधी बेडियों को तोड़ कर आज साथ हो चुका था और भारता ऊवाम बंधीत के सुझ के दाध बेड़िख नवाँ! कि घृट अ केज को वना है उनी हो,ि स्थी लुटीज थी लेगान सेमें ऑाव।श्यों avo specially। THIS अब्सश्शटाब स्टैन Hen यह उन्यविय कि इंड लिफ पिंड प्रुम केषena अार प्रेश्ट प्रावो करने न हम उता है लिए कि लिए प्रावित कर दोने इने लिए यहा इंड आज़े मार्ण बहुता स्केष्ट और आविवेगे ताविश्य पाना प्रेश्ग जिए इनाना करने प्युफंध भुफितन. अब आपके और हमारे दिल में ये सवाल उठना लाजमी है कि जिस भारत को अंग्रेजु ने सालों से गुलाम बना रखा था उसे अजादी देने के लिए 15 अगस्त का दिन क्यों चुना गया तो इसका जवाब सुनकर आप हैरान रहे जाएंगे क्योंकि इस तारिक को ना तो राष्ट्र पिता मात्मा गांदी ने चुना था और ना ही नहरू और पटेल जैसे बड़े निताओं ने ये तारिक तकालिन वाइसराय लॉड माउंट बेटेन ने चुना था और वो भी इतलिए क्योंकि दूसरे विश्वियुद के दौरान भारत को दशकों से गुलाम बनाए बैठे अंग्रेजी हकूमत के लिए 15 अगस्त की तारीख भले दिन अपने गुमान को दिखाने की तारीख थी लेकिन हिंदुस्तानियों के लिए जमीन से उठकर आसमान को चुने की जिद थी लेकिन इस दौरान भी चुनोतियों की भरम कम नहीं थी भारत से एक दिन पहले आजाद हुआ पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से मानवता को शर्मसार कर रहा था और इसी बीच जो हिंदुस्तान अभी ठीक से समला भी नहीं था उसे महत्मा गांधी की हत्या का सबसे बड़ा जटका लगा दरसल महत्मा गांधी अह हिंसा की नीतियों को नहीं अपनाता तो कई साल पहले भारत ने घुलामी की बेडियों को तोड़ दिया होता लेकिन इस अहिंसा और हिंसा के बीच लड़ाई में गांधी की हत्या देश के लिए किसी सदमे से कम नहीं थी जिसका दर्द साल 1948 में लाल किले से दिये नेहरू क के भाशन में साफ दिखा गया था महात्मा गांधी जिन्हें राष्ट्रपिता की संग्या दी गई थी उनकी हत्या के बाद देश की 35 करोड की आबादी एक पल में अनाथ महसूस करने लगी थी और उस वक्त पंडित नहरू ने कहा था रोशनी चली गई तो पटेल ने कहा था मार्ग दर्शक चला गया लेकिन इस मुश्किल गड़ी में जरूरी था देश को एक जुटता के साथ खड़े होना और यही काम पंडित नहरू और सरदार पटेल ने तमाम कड़वाहटों के बावजूद किया था एक तरफ भारत घुलामी की खबर पर आजादी की बुलं दिमारत खड़ा कर रहा था तो दूसरी और भीमराव अंबेड करके नित्रित्व में हिंदुस्तान को एक नया संविधान मिला और सरदार पटेल की अगुआई में 562 से जादा रियासतों ने खुद को हिंदुस्त रहे थे क्योंकि अंग्रेजों से भले भारत को आजादी मिल गई थी लेकिन कभी सोने की चड़िया कहे जाने वाले भारत को अंग्रेज पूरी तरह से लूट चुके थे और इससे उबरने में भारत को कई साल लग गए आज भारत जब अपना 76 वा स्वतंतरता दिवस मना रहा है देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी खुले मंच से पहले ही अलान कर चुके हैं कि आने वाले सालों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनॉमी होगा भारत आज वो हासिल कर रहा है जो पहले अकल्पनिय था कोई सोच भी नहीं सकता था विक्सित होने के लिए हमें बड़ा सोचना ही होगा बड़े लक्षा हासिल करने ही होंगे इसलिए भारत आज तेजी से आगे बढ़ रहा है दूसरे टम में आज भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी एकोनॉमी है और ये ट्रेक रेकोर्ड के आधार पर बातों बातों में नहीं ट्रेक रेकोर्ड के आधार पर मैं कह रहा हूँ मैं देश को ये भी विश्वात दिलाऊंगा कि तीसरे टम में तीसरे टम में दुनिया की पहली तीन एकोनॉमीज में एक नाम भारत का होगा जिस रफ्तार से दुनिया ने भारत में अपनी धमक दिखाई है उससे इतना तो तैय है कि आने वाले समय में जो भारत अभी पांचवी सबसे बड़ी एकोनॉमी है उसे दो पाइदान और चड़कर तीसरे नमबर पर आने में ज्यादा समय नहीं लगेगा यहां ये भी समझने की जरूरत है कि आपके और हमारे लिए एक इनसान के तौर पर 76 साल बहुत हो सकते हैं लेकिन इसे अगर एक राश्टर के तौर पर देखें तो बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ है और इतने कम समय में भारत चांद तक का सफर तै कर चुका है आजाद भारत का इतिहास ऐसी उपलब्धियों से भरा पड़ा है और यही वज़ा है कि हर साल 15 अगस्त को हिंदुस्तानियों का दिल एक साथ धड़कता है तिरंगा आसमान को गर्व से ललकारता है और हर हिंदुस्तानी फक्र से तिरंगे को सलाम करता है हम सभी जानते हैं कि 15 अगस्त को भारत को मिली अजादी के दिन देश के प्रधानमंती लालकीले से जंडा फेराते हैं क्योंकि लालकीले को अजादी के प्रतीक चिन के तौर पर देखा जाता है लेकिन सवाल ये कि आखिर आजादी का प्रतीक लाल किले को ही क्यों चुना गया तो इस क्यों का जवाब जाने के लिए आपको एक बार फिर से गुलामी के उस दौर को याद करना होगा जब नेता जी सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के खिलाफ दिल्ली चलो का नारा दिया था साल 1945 यानि भारत को मिली आजादी से दो साल पहले सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के खिलाफ दिल्ली चलो का नारा दिया था और खुद आजाद हिंद फौज को मजबूत करने भारत से बाहर चले गए। इसी बीच उनके तीन साथी जिसमें कैप्टिन शाहनवाज, कैप्टिन पी के सहगल और लेफटिनेंट जी एस धिलन के खलाफ अंग्रेजी हुकूमत ने कोट मार्शल का आदेश जारी कर दिया। आरूप था ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ बगावत। ब्रिटिश हुकूमत के इस फैसले के खिलाफ नेहरू समित पूरे राश्ट्र ने इसका विरोध किया, जिसके आगे अंग्रेजी हुकूमत को जुकना पड़ा और तीनों स्वतंतरता सिनानियों को रिहा कर दिया गया, स्वतंतरता सिनानियों के रिहाई के बाद देश भर में विजयोत सव का माहौल बन गया, हर किसी को आजाद भारत, खोशाहाल भारत की तस्वीर दिखने लगी, और उसी समय से लाल किला स्वतंतरता सिनानियों और देश की जनता के बीच स्वाधीनता की पहचान बन इस घटना के महज दो साल बाद ही हिंदुस्तान एक आजाद मुल्क बना और आजाद भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहरलाल नहरू ने सबसे पहले लाल कले से जंडा फैरा कर देश और दुनिया को नया संदेश दिया था और तभी से ये एक परमपरा बन गई हर साल 15 अगस्त को देश के प्रधान मंत्री लाल कले से अपने भाशन से देश का मकदर तै करती है अपने संकल्पों को करिंदित करना होगा अपने सामर्थ को करिंदित करना होगा और हमें उन पंच प्राण को ले करके 2047 जवाजहदी के सो साल होंगे आजहदी के दिवानों के सारे सपने पूरे करने का जिम्मा उठा करके चलना होगा जैसा कि हमने पहले ही आपको बताया था कि हिंदुस्तान भले आजाद मुल्क हो चुका था लेकिन चुनौती की भरमार थी एक तरफ हमारा पडोसी मुल्क पाकिस्तान तो दूसरी ओर ट्रीम की विस्तार वादीनीती ने भारत पर एक के बाद एक जंग थोप थी लेकिन वो कहते हैं न जंग में हस्यार से ज़ादा होंसले काम आते थे और भारतिय सेना के पार इसकी कोई कमी नहीं थी तद कालिन प्रधानमंद्जी लाल बहादुर शास्त्री ने इसी समय जै जवान जै किसान के नारों से देश को एक सूत्र में बांधने का काम किया जै जवान जै किसान जै हिन जै हिन दरसल इसे भारत की बदनसीबी ही कहेंगे कि पडुसी के तोर पर एक तरफ पाकिस्तान जैसा नापाक मुल्क है दूसरी और चीन जैसा चालबास देश और इन सबसे खुद को बचाते हुए भारत को एक विकसित राष्टर बनना था लेकिन कहते हैं न कभी कभी न चाहते हुए भी नियती के आगे जुकना पड़ता है गरीबी से जूज रहे भारत पर साल 1962 में चीन ने जंग ठोग दी इस जंग में हमारी सेना ने दुश्मनों से कड़ा मुकाबला तो किया लेकिन कई दिनों तक चली इस लड़ाई में भारत को आखिरकार हार का मुह देखना पड़ा इसके दो साल बाद भारत के प्रधान मंत्री नेहरू की मौत हो गई और देश पर एक के बाद एक दुखों का पहाल तूट पड़ा इस मुश्किल समय में पड़ोसी धर्म एक दूसरे का साथ देने का होता है लेकिन हमारा पड़ोसी मुलक पाकिस्तान गफलत में जीना शुरू कर चुका था और इस मुश्किल समय में उसने मदद का हाथ बढ़ाने की बजाए युद्ध की शुरू आत कर दी जिसका भारतिय सेना और सरकार ने करारा जबाब दिया तदकालीन प्रदानमंत्री लाल बहद्दूर शास्त्री कद में जितने चोटे थे उनका मनोबल उतना ही बड़ा था लाल बहद्दूर शास्त्री के आत्मविश्वास और सेना के मनोबल के आगे पाकिस्तानी सेना को दूसरी बार भारत के सामने खुठने टेकने पड़ा दे दो बार भारत से हार कमू देखने के बाद भी पाकिस्तान की अकल ठीकाने नहीं आई और कश्मीर मुद्दे को लेकर उसने साल 1971 और 1999 में जंग की शुरुआत की जहां उसे भारती सीना ने ऐसा दर्द दिया जिसे वो कभी भूल नहीं पाएगा लेकिन जो सुधर जाए वो पाकिस्तान नहीं एक समय भारतीय फॉज असलहे से भले कमजोर थी लेकिन होसला साथ में आसमान पर था साल 1971 की जंग को पाकिस्तान कभी भूला नहीं पाएगा भारत की ततकालीन प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी की कुशल रणनी थी और भारतीय फॉज के मनुबल के आगे पाकिस्तानी सेना को घुटने टेकने पर मजबूर होना पड़ा था लेकिन पाकिस्तान को मिला जख्म सिर्फ इतना नहीं है इस लड़ाई में भारत में पाकिस्तान की दो टुकड़े कर दिये और बांगला देश एक अलग राष्ट्र बना हलाकि पाकिस्तान का दिल इतने से भी नहीं भरा और एक बार फिर रोसने साल 1999 में भारतीय सीमा में घुस्पैट की गुस्ताखी कर दी इस समय देश की प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई थे अटल बिहारी वाजपई का नाम उनके काम से बिलकुल मैच करता था पाकिस्तान की इस नापाक हरकत का जवाब देने के लिए उन्होंने सीना को आदेश दिया और भारतीय सीना ने एक बार फिर से पाकिस्तान को उसकी ओकात याद दिला दी हम शांत चाहते हैं यह तो दुनिया ने देखा अब दुनिया यह देखेगी कि हम शांती की रक्षा के लिए और अपनी शक्ति का भी प्रदर्शन कर सकते हैं यह लडाई अभी चलेगी और इस लडाई को जीतने के लिए हमें प्रयास करना है लडाई के परिणाम के बारे में भी मेरे मन में कोई संदे रही है हमारी विज़े निश्चित है और हम विज़े ही होकर दिखाएंगे हर बार चुनाव के बाद पाकिस्तान के हुक्मरान बदल जाती है लेकिन एजिंडा पिछला सिर्फ एक है अपनी जमीन पर आतंकवादियों को पनहा देना और मौका मिलते ही उसका इस्तिमाल भारत के खिलाफ करना 18 सितंबर 2016 को पाकिस्तान के पाले हुए आतंकियों ने सुबह करीब साड़े पाँच बजे जम्मु कश्मी के उरी स्थित भारतिय सेना के ब्रिगेड हैड क्वाटर पर हमला कर दिया जिसमें हमारे 19 बहादुर जवान शहीद हो गए और कई जवान घायल हुए थे पाकिस्तानी आतंकवादियों की ओर से ये हमला कितना सुन्योजित था इस बात का अंदाजा आप ऐसे भी लगा सकते हैं कि आतंकवादियों ने तीन मिनट में सत्रह हैंड ट्रेनेट भैके थे भारतिय सेना के साथ आतंकियों की छे घंटे तक मुटभेड चली जिसमें चारों आतंकी मारे गए लेकिन पाकिस्तान से बदला यहां पूरा नहीं हुआ था देश घुस्से में उबल रहा था 130 करोड की आबादी वाला देश एक स्वर में पाकिस्तान को उसकी ही भाशा में जवाब देने की मांग कर रहा था देश की भावना को पीम मुदी भी भली भाती जानते थे और उन्होंने साफ शब्दों में पाकिस्तान को चेता दिया कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दिया और भारतिये कमांडोज ने पाकिस्तान में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया कर दिया कर दोड्यखर कुल यपने प्रश्चरीक थन्ट कांट जॉतिन थे थे जास्थे पनलीय कोजो प्रशाइ तो अपरिस प्रॉत के जॉत्य ओ में। नोस को लेडंग। छीनर थे थे जॉते ताबे लिए यूद कनी इक तर्वस अपरणी कीजिए झाहिए खिन सेध लिए जो है भारत की इस कारवाई से भी पाकिस्तान का दिल नहीं भरा और 14 फरवरी 2019 को उसके पालतू आतंकियों ने दक्षन कश्मीर के पुल्वामा जिले में CRPF के काफिले पर हमला कर दिया इस हमले में हमारे 40 जवान शहीद हो गए देश में एक बार फिर से गुस्सा था मोदी सरकार पहले ही पाकिस्तान को चेतावनी दे चुकी थी हर हिमाकत का करारा जवाब मिलेगा और हुआ भी ठीक वैसा ही इस बार भारतिय जाबाजों ने बाला कोट में एर स्ट्राइक कर पाकिस्तान को उसी की भाशा में जवाब दिया ये हमारी बदकिस्मती है कि ऐसे दो देश चीन और पाकिस्तान हमारे पडोस में है जिनें अमन चैन से कोई वास्ता नहीं है दोनों ही मुल्क भू माफिया की श्रेणी में अवल स्थान पर आते हैं लेकिन इन चुनोतियों से पार पाना हिंदुस्तान को भी बखुबी आता है चीन ने जब गलवान घाटी में भारतिय फॉज के साथ गलत हिमाकत की तो भारतिय सीना ने भी बता दिया कि ये 1962 वाला हिंदुस्तान नहीं है ये नया हिंदुस्तान है दोस्तों का दोस्त और दुश्मन का दुश्मन चीनी सैनिकों के साथ जड़प में भारतिय सीना ने 20 सैनिकों के मकाबले 50 चीनी सैनिकों को मार कर अपना बदला पूरा किया भारत का मनुबल हिमाले से भी उँचा है इसकी एक बानगी तब देखने को मिली जब गलवान हिंसा के बाद चीन और पाकिस्तान दोनों को कड़ी चेतावनी देने के लिए पी-म मोदी खुद लद्दाक के दोरे पर पहुँच गए जहां उन्होंने हजारों फीट की उचाई से दुनिया को जो संदेश दिया था उसे आज एक बार भेड़ से दुश्मन मुल्क को सुन लेना चाहिए आपका ये होसला आपका शावरिया और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुलनिया है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्तितियों में जिस उंचाई पर आप माभारती की धाल बन करके उसकी रक्षा करते है उसकी सेवा करते है उसका मुखाबला पूरे विश्व में कोई नहीं कर सकता है दुनिया भर के मुलकों को अब इसमें कोई शक्त नहीं है कि भारत विश्व शक्ति बनने की राह पर चल पड़ा है एक और जहां 34 सालों बाद नई शिक्षा नीती लागू की गई है तो वहीं दूसरी और रक्षा के क्षित्र में भी भारत आत्मन निर्भर हो रहा है युद्ध और बुद्ध दोनों की नीतियों पर चलने वाले देश की प्रधान मंतरी नरींद्र मूदी भारत का वो स्वाभिमान एक बार भिर्ज से वापस लाने में जुटे हैं जो अंग्रेजी हुकूमत से पहले कभी भारत हुआ करता था और जिस तेजी से भारत आगे बढ़ रहा है कहना गलत नहीं होगा कि हम अपने लक्ष के खरीब हैं इरादों में फॉलाद और दिल में जुनून हो तो काम्याबी की रहा छोटी दिखाई देने लगती है हिंदुस्तान के साथ भी ऐसा ही हुआ हिंदुस्तानियों की जिद नहीं उनकी दुनिया बदल रहा हुआ 1947 में जब देश आजाद हुआ तब हर तरफ एक उलास था अंग्रेजों के गुलामी से मुक्ति का जश्न था बेशक इस जश्न में बटवारे की टीस भी शामिल थी सरहद ही नहीं संपत्ती भी बट गई थी इसके बावजूद देश एक नई शुरुआत एक शांदार आगाज के लिए तयार था कदम कदम पर संसाधनों की कमी हमारी रह रोक रही थी लेकिन किस्मत बदलने की जिद पाले बैठे हमारे रहबरों ने हमें हर मुश्किल से नजात दिलाई कभी विकसित देशों की उंगली पकड़ कर चलने वाला हिंदुस्तान सत्तर सालों में काम्याबी की ऐसी दास्तान लिख चुका है वो आज राइजिंग इंडिया की तारीफ करते नहीं ठकते हैं हमारी तरक की पड़ोसी मुल्क चीन की तरह मानवता की खीमत पर नहीं हुई है हिंदुस्तान में समाज और अर्थ व्यवस्था की बराबर प्रगती हुई है दशकों पहले जिन सामानों को हम लग्जुरी आइटम्स में गिनते थे वो आज हमारी जरूरत बन गई है बेशक हिंदुस्तान को अभी अपने सपनों की मन्जिल हसिल करनी है लेकिन दमदार शुरूरत ने दुनिया भर को इस बेमिसाल मुल्क का मुरीद बना दिया है हजारों में लंबे सफर के शुरूरत भी पहले कदम से होती है हिंदुस्तान ने भी 76 साल पहले ऐसे ही एक कदम से शुरूरत की थी काम्याबी रहा दिखाती गई, मन्जिल करीब आती गई कहते है ना सूरज को हमसफर बनाया है तो सोच लो इस रास्ते में प्यास का दर्या भी आएगा हमारे साथ फिलहाल इतना ही मुझे दीजिये जाजत आप सभी को सूर्य समाचरार की ओर से हैपी इंडिपैंडेंस देग